जो डॉक्टर वाइस परमार उनिवर्सिटी ओफॉर्टी कल्चर एंफॉरेस्ट्री नौनी का जो स्थापना दिवस है उन्तालिस्वा उसको मनाने के लिए आज हमने यहाँ पे एगरीफेस्ट एवम किसान मेला जो है उसको मनाया है यह जो एगरीफेस्ट एवम किसान मेला है हमारी इन्वर्सिटी में कारेकरम चला हुआ है जो कि हम यह कहते हैं कि निशनल एगरीकल्चर जो एजूकेशन पॉलिसी है उसके तहत जो हम इस कारेकरम को मना रहे हैं और यह हमारे हरे केंद्र पे हरे कॉलेज में मनाया जा रहा है हमने ये सोचा कि आज हमारा foundation day है तो इसी दिन हम इसको मनाते हैं तो 13 स्कूलों को जो हमारे कुलू और मंडी जिला से जो सरकारी और गैर सरकारी स्कूल है वहां से हमारे लगबग 100 बच्चे हमारे पास आए हुए है और उन बच्चों को हमने बिविन प्रतिसपरधा के लिए आमंतरित किया था उसमें ड्राइंग, डेक्लामेशन, मॉडल प्रेपरेशन और जो कि हमारे बागवानी, बानिकी और पर्यावरन के उपर उसके टॉपिक्स थे उसके उपर हमने इनका प्रतिसपरधा करवाई और उसमें हम जो बच्चे हैं उनको फर्स सेकें थर्ड प्राइज निकाल करके और कोशिस यह कर रहे हैं क्योंकि हमारा मेन इसका मकसद था कि बच्चों को अपनी होटिकल्चर की जो और बागवानी और बानिकी की जो एजुकेशन है उसके प्रतिजागरूख करना तो हमने इनको इनाम में भी हम इनको जो हमारी एग्रिकल्चर और होटिकल्चर से रिलेटिर जो कॉम्पिटिटिव बुक्स हैं वही हम इनको इनाम में दे रहे हैं और इसके साथ साथ हमने इन बच्चों के लिए अपने पॉप्लराइज करने के लिए जो हमारी इन्वस्टि की लोगों लगा करके जो कुल्वी हमारी सद्री है वो हमने हर एक बच्चे को दी है और जो हमारे अलिमिनाई आये हुए हैं, उनको हमने मफलर के साथ समानित किया है और इसका हमारा उदेश्य जो बागवान भी हमने यहां बुलाए है हमारा एक मकसद यह भी था कि बागवानों का जो समन जस्य है हमारे विज्यानिकों के साथ और किस परकार से बनाया जाए ताकि उन्हें एक स्टेज मिल सके, एक मंच मिल सके जहां पे वो अपनी बात को रख सके और हमारी बात को सुन सके तो यह भी हमारा एक इसका उदेश्य था इसके साथ साथ हम यह कहेंगे कि जो हमारा विश्य विद्याले है उसके हमारे जैसे पांच अनुसंधान के इंदर है हमारे बारा सैटेलाइट स्टेशन हैं और पांच हमारे कृशी विग्यान के इंदर है अनुसंधान केंदर का कार्या हमारा रिसर्च करना है और जो केवी केज है उस रिसर्च को बागवानों और किसानों तक पहुंचाना है और आज हमने जो हमने जितना भी कार्य किया हुआ है उसको लिखित रूप में लाने के लिए बिविन प्रकार की हमने जो ब्रोशर्ज हैं वो बनाए हैं और पिछले दस सालों पर अधारित जो अनुमानित मौसम है उसके अनुरूप हमने कौन-कौन से हमारे बगीचे का प्र प्रिक्रिया को वो फटाफट उसी महीने में कर सके इस मेले का उदेश्य हमारा यही है कि हमारी एजुकेशन बच्चों के बीच में जाए हमारा नौलेज जो है हमारे एक्सपीरियंस जो रिसर्च बागवानी और वानिकी में है वो किसानों के सांजा हो उनकी प्रॉब्लम हैं सौ बच्चे हमारे साथ आए हैं हमारे एलिमिनाइज जो की विभीन विभीन अच्छे उच पदों पर आसीन है वो भी हमारे बीच में है तो हम यह चाहते हैं कि डिपार्टमेंट होटी कल्चर फोरेस्ट्री आपका प्रशाश्निक तथा आपके जो बैंक का है इवन उ उनकी योजनाए हैं उसके वारे में उनको बताया और उसके बाद हमने बागवانों को बदलते परिवेश के वोपर आपका बागवानी को लेकर के क्या क्या करना चाहिए उसके ओपर लेक्चर करवाए परागन के प्रति उनके क्या जागुरुकता होने चाहिए उसके ओपर लेक्चर करवाए और जो बच्चों ने जो होटी कल्चिरिस्ट जो है आज हमारे बीच में आए और हम अपने आपको बहुत ही अनुग्रहित महसूस कर रहे हैं अपत हुआ कि डॉक्टर यश्वन सिंग परमार युनिवस्टी का जो 49 वा यहां पे जो जो फाउंडर्स डे है उसके उपलक्ष में यहां पे हमारे बजौरा में जो यह कारेकरम रखा गया है और इसमें जो हमारे जितने साइंटिस्ट हैं और अग्रणी बागवान संगठन है उसके साथ में जो उतकृष्ट जितने भी यहां पे किसान बागवान हैं सब ने अपना समय निकाल कर स्कूली बच्चों ने समय निकाल कर इस किसांद दिवस को एग्रिफेस्ट की रुप में मनाया है मैं समस्ताओं की हमारे हिमाचल के लिए जो हॉल्टी कल्चर और एग्रिकल्चर में एक बहुत बड़ा जो अभी बविश्या है और ऐसे में जो ये विग्यानिकों ने जो जितना भी शोद कार्य किया है इन जो किसांद दिवस के माध्यम से वो शोद कार्य जो है बागवानों तक किसानों तक पहुंच रहा है मैं इस खास दिवसकी इने बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और जिस परकार से मानिनिय मुख्या मंतरी ठाकूर सुकविंदर सिंग सुकु जी के मार्क दर्शन में और जो आमारे जगत सिंग नेगी जी जो बागवानी मंतरी है उनके जो एक जिस परकार से एक विजन है उसमें हमने देखा कि बहुत अधार बूत उन्होंने परिवर्तन खासतोर पर हिमाचल में बागवानी में लेकर आये हैं और मैं समझता हूँ जिस परकार से युनिवर्सल काल्टरन को लागू करना और किलो के साब से सेब को बेचना उसके साथ में सबजी मंडियों में ही जो है कलेक्शन सेंटर का खोलना उससे हमारे फलूत पादकों को बहुत फाइदा हुआ है आने वाले वकत में जो जो यहां पे इस जो एग्रिकल्चर युनिवर्स्टी का जो एक्स्टेंशन सेंटर है हाल्टी कल्चर का जो हमारा यह है इसमें जो जो कमिया है उसके उपर मैं सरकार के समक्ष इन बातों को उठाऊँगा और मैं बहुत बेतर बविश्य देख रहा हूँ कि जो हमारे हॉल्टी कल्चर और एग्रिकल्चर में है बहुत बड़ा बविश्य हिमाचल का है और मैं बहुत बहुत बदाई देता हूँ इस दिवस की और उमीद करता हूँ कि मानिनी मुख्य मंत्री और जो ये बागवानी मंत्री है इनके मार्ग दर्शन में हमारा जिला और आगे बढ़ेगा और मेरी तरफ से भी जो भी यहां पे जो दन की जाजाम भी जुरूरत पड़ेगी बेशिकों कॉर्परेट शोशल रिस्पोंसिबिल्टी के तहत उस दन को म करवाया जाए उन सभी प्रापदानों को करते हुए हम निकट बिविश्य में और अग्रणी परदेश बागवानी क्षेतर में उबर कराएंगे सीडी चैनल के लिए कुल्लू से दिलेप ठाकुर की रिपोर्ट